Hi, this is Neeraz Garg and you are watching Garg Tutorials. अगर आप मेरे चैनल पर नुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे. मेरे चैनल पर आपको क्लास 9th and 10th के Maths and Science के सारे वीडियोज मिल जाएंगे. New Pattern, Pages Study Based Questions, MCQs, NCRT Questions, RS Agarwal, Examplers, सब कुछ. सारा कुछ वहाँ पर आपको मिल जाएगा. चलिए स्टार्ट करते हैं, Chapter 13, Surface Area and Volume. Example No. 1. राशित गॉट प्लेंग टॉप लट्टू. मतलब जो टॉप होता है, उसको हिंदी में लट्टू बोला जाता है. As his birthday present, which surprisingly had no color on it. He wanted to color it with his crayons. The top is shaped like a coon, surmounted by a hemisphere. The entire top is 5 cm in height and diameter of the top is 3.5 cm. Find the area he has to color. Take pi is equal to 22 upon 7. कुछ top की इस तरीके की shape होती है. ठीक है, ये हो गया हमारा conical part और ये हो गया हमारा hemispherical part. ठीक है, बच्पन में आपने काफी इससे खेला होगा. बच्पन में सब बच्चे इससे खेलते हैं. तो आपको याद ही होगा. ठीक है, अब इसके ऊपर हमें color करना है. तो सोचो जड़ा, सोच कर बताओ कि क्या निकालना है हमें इसका color करने के लिए? कौन सा area हमें color करना होगा? तो इसका actually maximum बच्चे क्या जवाब देंगे? कहेंगे कि मैम total surface area of hemisphere और total surface area of cone? ठीक है, और उसको हम add कर देंगे और हमारा answer आजएगा, जो की बिल्कुल गलत है. बिल्कुल हमें वैसे नहीं करना है. इसके लिए आपको एक figure दिखाते हैं. तो देखें, जब हमें top बनाना है, तो कुछ top का, ये conical part हो गया, ये हमारा hemispherical part हो गया, इस conical part को हमने hemisphere के ऊपर रखा, तो हमारा कुछ इस तरीके से रखते हुए, ये आपस में joint होकर बन गया. ठीक है? अब by total surface area तो हम नहीं use कर रहें, टोटल surface area में तो base area भी आ जाता है, और दोनों base तो आपस में use होकर शिप गए, वो तो दिखाई नहीं दे रहें, तो इसका मतलब हमें इसमें क्या निकालना होगा? covered surface area दोनों का. और हमें given क्या है? ये देखो हमें यहां से लेके यहां तक की height 5 cm given है. ठीक है? तो तुम्हें सबसे पहले यहां से लेके यहां तक की height पता होनी चाहिए, कि यह height कितनी है. अब तुम यह सोचो कि भाई, यहां से लेके यहां तक का यह वाला part क्या होगा? ठीक है? तो यह part जो होगा, यह होगा radius. और तुम्हें क्या given था? यह हमें diameter given था 3.5 cm. तो radius कितना हो गया? 3.5 by 2 हो गया, ठीक है? decimal हटाया, 5 से cancel किया, तो यह आगया हमारा 7 by 4 cm. तो यह जो radius आगया, वो आगया हमारा 7 by 4 cm. ठीक है? तो भाई, यह height, इसकी जो height है, यह वाली जो height है, this one, यह कितनी आगया, इसकी cone की height? ठीक है, उनकी height कितनी आगया? h, वो आगया 5 minus 7 by 4, मतलब कि LCM लिया, यह हो गया 4, और 20 minus 7, मतलब कि 13 upon 4 cm आगया, हमारी height of the cone. ठीक है, इतनी बात clear हो गयी, तो भाई, यहां लिख लेते हैं, कि जो r है, वो हमारा हो गया 7 by 4 cm, और h हो गया हमारा 13 by 4 cm. So, अब तुमने क्या निकालना है? तुमने निकालना है, total surface area of top, ठीक है? अब वो क्या होगा? C.S.A. of hemisphere plus C.S.A. of cone, ठीक है? अब hemisphere के C.S.A. का formula होता है, 2 pi r square plus pi r L, ठीक है? एक बात अच्छे से धियान रखना कि r जो है, वो दौनों का same होगा, क्योंकि दौनों एक दूसरे के उपर पुरी तरीके से fit होते हैं, ठीक है? तो r दौनों का save होने वाला है. अब हमें L नहीं पता है, तो formula में पहले values डालने से पहले L निकाल लेते हैं, कि L कितनी है? और h हम निकाल चुके हैं, already 13 by 4 cm है. L के लिए जो हमारा formula होता है, that is under root of r square plus h square, ठीक है? r कितना था हमारे पास? 7 by 4 है, यह रहा हमारे पास, ठीक है? 7 by 4, तो यह हो गया 7 by 4 का square, plus h है 13 by 4, तो 13 by 4 का square, ठीक है? इसको solve करेंगे, यह आगया हमारा 49 upon 16, plus 169 upon 16, और दौनों को जब हमने add किया, तो यह हमारा आजएगा, under root of 218 upon 16, ठीक है? तो इसको हम 16 का under root जो होगा, वो 4 होता है, और root 1218, यह उपर root 218 आगया, 218 का जो square root आएगा, वो आजएगा 14.76 divided by 4, तो हमारी जो L आगया, वो आगया हमारा एपरोक्स 3.69, मतलब इसको हम 3.7 cm लिख सकते हैं, ठीक है? एपरोक्स, ठीक है? और एपरोक्स में तुम निकाल सकते हो, इसलिए कोई problem नहीं है, ठीक है? अब हमें क्या निकालना है, TSA निकालना है, ठीक है? So, TSA of top, ठीक है? तो उसका जो formula था, यह है हमारा, 2 pi r square plus pi r l, यह हमारे क्या आया है? l आया है, ठीक है? अब इसमें हमने क्या करा? pi r common ले लो, ठीक है? तो यह हो गया 2 r plus l, values डाल दो, pi की value 22 upon 7 है, r हमारे पास है 7 by 4, यह अंदर आ गया, 2.27 by 4 plus l है 3.7, ठीक है? इसको हम solve करेंगे, 7 से 7 cancel हो गया, इस 2 से यह 11, so यह आगया 11 by 2, और bracket में यह 2 cancel हो, और 7 by 2 मतलब की 3.5, plus 3.7, right? तो हमारे पास आगया 11 by 2 into, और इनको जब हम add करेंगे, तो यह जाएगा 7.2, इस 2 से यह divide हो जाएगा 3.6, मतलब हमारा आगया 11 into 3.6, और इसको जब हम multiply करेंगे, तो हमारा जो answer आजाएगा, that is 39.6 cm2, यह हमारा required area आगया, this one, hope आपको कुर्शिफ अच्छी से समझा आगया होगा, all the best! आपको कुर्शिफ यह clearा, तो हमारा Web criticizing, यह हमारा आपको करेंगे, यह जो हमारा आपको